हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल gyanveer71 में। दोस्तों आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे टॉप 50 HP GK के क्वेश्चन जो कि हेल्पफुल रहेंगे आपके आने वाले HP FOREST GUARD के एग्जाम के लिए। तो इससे पहले भी हमने जो है 50 क्वेश्चन जो है वो आपके साथ डिस्कस किए थे, तो आज ये है जो है आगे नेक्स्ट 50 क्वेश्चन रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 51 से। 9 हॉल गोल्फ कोर्स हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? तो इसके लिए राइट आंसर रहेगा नालदेहरा, डिस्ट्रिक्ट शिमला में। ये वाला क्वेश्चन जो है दोस्तों पहले भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 52 रहेगा S C E R T state council of educational research and training कार्यालय हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? दोस्तों इसके लिए राइट आंसर रहेगा डिस्ट्रिक्ट सोलन में। क्वेश्चन नंबर 53 रहेगा ब्रह्माणी देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ब्रह्माणी देवी मंदिर जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इसके लिए राइट आंसर रहेगा डिस्ट्रिक्ट चंबा में। क्वेश्चन नंबर 54 रहेगा भीम घसूतड़ी दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश के किन जिलों को आपस में जोड़ता है? तो भीम घसूतड़ी दर्रा जो है हिमाचल प्रदेश के किन जिलों को आपस में जोड़ता है? इसके लिए राइट आंसर रहेगा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा को और डिस्ट्रिक्ट चंबा को। क्वेश्चन नंबर 55 रहेगा श्री करतार सिंह जी को हाल ही में पद्म श्री 2021 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, उनका पैतृक जिला कौन सा है? तो इसके लिए राइट आंसर रहेगा district Hamirpur. Question number 56 रहेगा हाल ही में हिमाचल प्रदेश की सबसे कम उम्र की जिला परिषद अध्यक्ष कौन बनी है? तो इसका राइट आंसर रहेगा मुस्कान। क्वेश्चन नंबर 57 रहेगा travel in the Himachal province of Hindustan पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो travel in the Himachal province of Hindustan पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? इसका राइट आंसर रहेगा विलियम मूरक्राफ्ट जी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 58 रहेगा सुकेत रियासत के संस्थापक कौन थे? तो इसका राइट आंसर रहेगा Veersen ji. Question number 59 रहेगा सुंदरनगर का पुराना नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर रहेगा बनेड़। कई बार जो है ये वाला एग्जाम जो है पहले भी पूछा गया है, ये वाला जो कई बार जो है ये वाला क्वेश्चन जो है पहले भी एग्जाम में पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर 60 रहेगा शिमला में स्थित गेटी थिएटर की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुई थी 1887 में। क्वेश्चन नंबर 61 रहेगा पौरी पर्व हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। क्वेश्चन नंबर 62 रहेगा लक्ष्मी नारायण मंदिर हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा डिस्ट्रिक्ट चंबा में।
क्वेश्चन नंबर 63 रहेगा, बुडील हिमाचल प्रदेश की किस नदी की सहायक नदी है? तो इसका राइट आंसर रहेगा रावी नदी। क्वेश्चन नंबर 64 रहेगा, किसके नाम पर हिमाचल प्रदेश के कृषि विश्वविद्यालय का नाम रखा गया है? तो इसका राइट आंसर रहेगा चौधरी श्रवण कुमार जी के नाम पर। क्वेश्चन नंबर 65 रहेगा, कल्पा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो कल्पा हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? इसका राइट आंसर रहेगा डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। क्वेश्चन नंबर 66 रहेगा, हिमाचल प्रदेश से भारत का प्रथम मुख्य न्यायाधीश बनने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? तो इसका राइट आंसर रहेगा justice Mehr Chand Mahajan ji. Question number 67 रहेगा, किस जिले का मुख्यालय सबसे कम ऊंचाई पर स्थित है? तो आंसर रहेगा बिलासपुर। क्वेश्चन नंबर 68 रहेगा, 1805 ईस्वी में कांगड़ा किले पर किसने चढ़ाई की थी? तो इसका राइट आंसर रहेगा अमर सिंह थापा जी ने। क्वेश्चन नंबर 69 रहेगा, हिमाचल प्रदेश में क्षेत्रीय मधुमक्खी अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा नगरोटा, जो पड़ता है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। क्वेश्चन नंबर 70 रहेगा, पीर निगाह मेला हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले के किस स्थान पर मनाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर 70 जो है वो रहेगा, पीर निगाह मेला हिमाचल प्रदेश के ऊना जिले के किस स्थान पर मनाया जाता है? तो ये डिस्ट्रिक्ट रहेगा ऊना और स्थान रहेगा बसौली। क्वेश्चन नंबर 71 रहेगा, कानम गोम्पा किस जिले में है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। क्वेश्चन नंबर 72 रहेगा, बैंक ऑफ बिलासपुर की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो ये हुई थी 1944। क्वेश्चन नंबर 73 रहेगा, हिमाचल प्रदेश का कौन सा स्थान एशिया के आड़ू के कटोरे के रूप में जाना जाता है? तो राइट आंसर रहेगा राजगढ़। क्वेश्चन नंबर 74 रहेगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, मृग तृष्णा नाम की पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है शांता कुमार जी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 75 रहेगा, सपनी किला हिमाचल प्रदेश के कौन से जिलों, कौन से जिले में स्थित है? क्वेश्चन को फिर से सुन लीजिए, सपनी किला हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो इसका राइट आंसर रहेगा डिस्ट्रिक्ट किन्नौर, स्थान रहेगा सांगला। क्वेश्चन नंबर 76 रहेगा, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में टिडोंग घाटी स्थित है? तो यह है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। क्वेश्चन नंबर 77 रहेगा, हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले के किस उपभाग में प्रसिद्ध बाबा बालकनाथ मंदिर स्थित है? तो यह है बड़सर, डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में। क्वेश्चन नंबर 78 रहेगा, हिमाचल प्रदेश की किस नदी की उपनदी बाणगंगा है? तो राइट आंसर रहेगा ब्यास नदी। क्वेश्चन नंबर 79 रहेगा, हिमाचल प्रदेश के दूसरे मुख्यमंत्री कौन थे? तो कौन थे? Thakur Ramlal ji. Question number 80 रहेगा, प्रसिद्ध पर्यावरणविद किंकरी देवी हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित हैं? तो इसका राइट आंसर रहेगा सिरमौर। क्वेश्चन नंबर 81 रहेगा, महत्वपूर्ण एक प्रसिद्ध औद्योगिक क्षेत्र हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट ऊना में। क्वेश्चन नंबर 82 रहेगा, सिब्बा रियासत के संस्थापक थे। तो राइट आंसर रहेगा Shiv Ramchandra ji. Question question number 83 रहेगा, कौन से मुगल शासक ने कांगड़ा किले में मस्जिद का निर्माण करवाया था? तो ये करवाया था जहांगीर ने। क्वेश्चन नंबर 84 रहेगा, किस नदी पर सुवारा कुंडू जल विद्युत परियोजना स्थित है? तो ये है पब्बर यमुना। क्वेश्चन नंबर 85 रहेगा, हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर कृषक प्रशिक्षण केंद्र स्थित है? तो ये है सुंदरनगर। क्वेश्चन नंबर 86 रहेगा, टीली पेटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले का लोक नृत्य है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू का। क्वेश्चन नंबर 87 रहेगा, झांझरधार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो यह है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में। क्वेश्चन नंबर 88 रहेगा, लोसर त्योहार हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? तो जो है लोसर त्यौहार जो है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में मनाया जाता है? ये मनाया जाता है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। क्वेश्चन नंबर 89 रहेगा, हाटू किला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट शिमला में। क्वेश्चन नंबर 90 रहेगा, मुरांगला नामक चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट लाहौल स्पीति में। क्वेश्चन नंबर 91 रहेगा, धनकर मठ हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो यह है लाहौल स्पीति में, स्थान रहेगा काजा। क्वेश्चन नंबर 92 रहेगा, इंपीरियल शिमला नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है पमेला कंवर जी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 93 रहेगा, थमसर पर्वत हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट चंबा में। क्वेश्चन नंबर 94 रहेगा, प्रसिद्ध पिकनिक स्थल धर्मकोट किस जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में। क्वेश्चन नंबर 95 रहेगा, रंगमहल हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में। क्वेश्चन नंबर 96 रहेगा, बाबा कांसीराम को पहाड़ी गांधी नाम से सर्वप्रथम किसने संबोधित किया था? तो ये किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने। तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा कि बाबा कांसीराम जी को किसने सर्वप्रथम पहाड़ी गांधी के नाम से संबोधित किया था? तो ये किया था जवाहरलाल नेहरू जी ने। क्वेश्चन नंबर 97 रहेगा, बैजनाथ का पुराना नाम क्या था? तो इसका नाम था किरग्राम। क्वेश्चन नंबर 98 रहेगा, कुमार सिंह रियासत के संस्थापक कौन थे? तो ये थे राजा किराचंद जी।
बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 99 की। कामाख्या देवी मंदिर हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो ये है डिस्ट्रिक्ट मंडी में। Question number 100 very very important question रहेगा, क्योंकि कई बार जो है ये पहले भी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। महात्मा गांधी 1921 में पहली बार शिमला आए थे, तो कब आए थे? 1921 में, ये याद रखना है। तो वहाँ कौन सी जगह पर ठहरे थे? तो वो ठहरे थे शांति कुटीर में। तो दोस्तों ये थे टॉप 50 क्वेश्चन जो कि हेल्पफुल रहेंगे आपके आने वाले HP FOREST GUARD के एग्जाम के लिए। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।